Hello friend, Aap Dekh rahe ho Hamara Channel Grow Books. तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज हम फिर से आपके लिए नई बुक लाए हैं, जिस बुक का नाम है Charismatic leadership. इसका मतलब ऐसी स्किल जो आप दूसरों को मोटिवेट करने के लिए सीख सकते हैं। इनका लेखक का नाम है kevin Murray. तो चलिए बुक आपको दो लफ्ज़ों में बताते हैं। Charismatic leadership 2020 में आई यह किताब एक आकर्षक प्रैक्टिकल गाइड है जो कि आपको और भी ज़्यादा इफ़ेक्टिव लीडर बनने में मदद करती है। हम सभी के कोई पसंदीदा बॉस या मेंटोर होते हैं जो कि हमें उनके शब्दों, काम, एनर्जी और कन्विक्शन के द्वारा मोटिवेट करते हैं। Charismatic leadership आपको वैसा ही मोटिवेट करने वाला इंसान बनाती है। यह बुक किसके लिए है? लीडर या मैनेजर जो आपकी अपने एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करने की अपने टैलेंट को बढ़ाना चाहते हैं। महत्वाकांक्षी कर्मचारी जो कि अपने कम्युनिकेशन स्किल्स को इम्प्रूव करना चाहते हैं। ऐसे बिजनेस मैनेजमेंट स्टूडेंट्स जो कि नए काम को ज्वाइन करना चाहते हैं। लीडर या मैनेजर जो कि अपने एम्प्लॉयज़ को मोटिवेट करने की अपने टैलेंट को बढ़ाना चाहते हैं। अध्याय नंबर एक, प्रतिभा बहुत महत्वपूर्ण है और इसका महत्व दिनों दिन बढ़ता जा रहा है। आप अपने बारे में क्या सोचते हैं कि आप कितने प्रतिभाशाली हैं? क्या आप अपने एम्प्लॉयज़ को इंस्पायर करते हैं? क्या आप एक सिंसियर और सेल्फ अवेयर इंसान हैं? क्या आप लगातार गोल सेट करते हैं और अपनी टीम को उन गोल्स को अचीव करने के लिए तैयार कर पाते हैं? आप इन सभी सवालों का बहुत ही पॉजिटिव जवाब दे सकते हैं, लेकिन असल में सवाल यह है कि क्या आपके काम करने वाले भी आपके इन जवाबों से एग्री करते हैं? लेकिन सच्चाई यह है, एक बॉस अपने आप को अपनी प्रतिभा के बेसिस पर जितने मार्क देता है, उसके एम्प्लॉय उसको उतने ही कम मार्क्स देते हैं। यहाँ पर सवाल खुद ही खुद को आंकने का नहीं है, यहाँ पर सवाल है कि आपके साथ काम करने वाले लोग आपको कितना आंकते हैं। लेकिन बॉस की स्किल्स इतनी महत्वपूर्ण क्यों होती है? यह एक बहुत ही सामान्य बात है कि कोई भी इंसान अपने बॉस से इंस्पायर होना चाहता है। एक प्रभावशाली लीडर अपने एम्प्लॉयज में ट्रस्ट, एक प्रभावशाली लीडर अपने एम्प्लॉयज में ट्रस्ट, पॉजिटिविटी और हौसला भरता है।
वह सभी कर्मचारियों को आपस में जोड़ के रखता है और यह और यह करना उसके बिजनेस के लिए बेहद अच्छा साबित होता है। ऑथर ने चारिस्मेटिक लीडर्स की विशेषता को आइडेंटिफाई करने के लिए बहुत सारे मैनेजर और एम्प्लॉयज़ के सर्वे के द्वारा इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है। बहुत सारे कंपनी के सीईओ के इंटरव्यू इंटरव्यू लिए हैं और ख़ुद के वर्क एक्सपीरियंस को भी शेयर किया है। उन्होंने अपने किताब में यह एक्सप्लेन किया है और आप इस समरी में इसमें बहुत सी लोगों से भी मिलेंगे जिनसे ऑथर इन सर्वे के दौरान कनेक्ट हुए हैं। इसके अलावा आप जानेंगे कि आपको अपने कॉन्टैक्ट का पालन क्यों करना चाहिए, पब्लिक स्पीकिंग को लेकर होने वाले डर को कैसे दूर किया जाए और एम्प्लॉय और बॉस के बीच ट्रस्ट इश्यू क्या होता है। एक मिनट के लिए दुनिया के उन इंस्पिरेशनल लीडर्स के बारे में सोचिए जो पहले थे और आज भी हैं। आपकी लिस्ट में कौन-कौन है? स्टीव जॉब्स, विंस्टन चर्चिल या नेल्सन मंडेला। लेकिन ऐसा क्या था जिसने इन लीडर्स को बहुत ही मैग्नेटिक या इंस्पायरिंग बनाया? अगर एक शब्द में कहें तो उनके प्रतिभा ने प्रतिभा एक लीडर का बहुत ही ज़रूरी हिस्सा होती है जो कि सफलता के लिए महत्वपूर्ण होती है। सभी प्रभावशाली लीडर्स में एक बात बहुत कॉमन होती है और वह है उनके अफेक्टिव प्रेजेंस। इसका मतलब यह होता है कि आपका किसी जगह होना, वहाँ पर उपस्थित लोगों में एक पॉजिटिविटी पैदा करना, आपकी अफेक्टिव प्रेजेंस आपके प्रति, आपके ऑर्गेनाइजेशन के प्रति और उनके काम के प्रति आपके एम्प्लॉयज़ को अच्छा फील करवाती है। प्रभावशाली लीडर अपने इफेक्टिव प्रेजेंस को पांच विशेषताओं के द्वारा विकसित करते हैं। Authenticity, personal authenticity, personal power, warm drive, persuasion. लेकिन इनमें से एक भी विशेषता का हद से ज़्यादा हो जाना आपके बिजनेस के लिए गलत साबित हो सकता है। इसलिए अच्छा यही होगा कि आप इन सभी विशेषताओं में बैलेंस बनाकर चलें। ऑथर की रिसर्च के अनुसार एक मध्यम प्रतिभा वाले लीडर के एम्प्लॉय अपने काम से पैंसठ परसेंट ज़्यादा रिस्पेक्ट, छप्पन परसेंट ज़्यादा मोटिवेट और चौबीस परसेंट ज़्यादा खुश महसूस करते हैं। काम करने की इच्छा और काम के प्रति लगाव बिजनेस में प्रॉफिट जनरेट करने में सहायक होता है। यहाँ तक कि वह कंपनियाँ जिनके कर्मचारी अपने काम को लेकर ज़्यादा इंगेज्ड होते हैं, उनका नेटवर्थ एक साल में दोगुना हो जाता है उस कंपनी के मुकाबले जिसके एम्प्लॉयज़ कम काम करने के लिए उत्साहित नहीं होते हैं।
आज के समय में प्रतिभा एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है। मैकिन्से ग्लोबल इंस्टीट्यूट की एक रिपोर्ट के अनुसार 2030 तक दुनिया के लगभग 345 मिलियन लोगों को अपना ऑक्यूपेशन बदलना होगा और नई स्किल्स को डेवलप करना होगा। टेक्नोलॉजी और रिमोट वर्किंग कल्चर होगा। फुल टाइम काम करने वाले कर्मचारियों की टीम को मोटिवेट करने के लिए और उनके काम के प्रति उन्हें उत्साहित करने के लिए उनके लीडर में इस प्रतिभा का होना बेहद ज़रूरी हो जाएगा। बिजनेस फोरकास्टर्स ने ऐसा भरोसा जताया है कि आने वाले समय में बिजनेस दो भागों में बंटकर काम करेगा। एक वह हिस्सा होगा जिसमें काम करने वाले एम्प्लॉयज़ एडवाइस डिजिटल टेक्नोलॉजी का यूज करेंगे और दूसरा वो होगा जिसमें आपको एक ऐसे लीडर की ज़रूरत होगी जो बहुत ही प्रतिभावान हो और इनोवेटिव आइडिया के साथ टीम को लीडर कर सके और कंपनी के सक्सेस बढ़ा सके। इन सभी फैक्ट्स का यह मतलब है कि कंपनी को एक ऐसे स्ट्रॉन्ग लीडर की ज़रूरत होती है जो अपनी टीम को इंस्पायर करे, एनकरेज करे, क्रिएटिविटी और इनोवेशन के साथ काम करना सिखाए। आज के समय में कोई भी ऑर्गेनाइजेशन इस तरह के लीडर के बिना एक कचरे के समान होगी, क्योंकि अगर उसके पास एक ऐसा लीडर नहीं है जो अपनी टीम को एनकरेज कर सके तो वह ऑर्गेनाइजेशन लॉस में ही जाएगी। अध्याय नंबर दो, ईमानदारी भरोसे को जन्म देती है और यह भरोसा आपकी ऑर्गेनाइजेशन के लिए वरदान साबित हो सकता है। ऐसा कहते हैं कि समय ही पैसा है, लेकिन एक इंजीनियर जिनके पास ऑथर ने काम किया है उनके अनुसार भरोसा ही पैसा है। उनका कहना है कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए ट्रस्ट एक बिल्डिंग ब्लॉक की तरह हो, होता है। अगर आपके एम्प्लॉय आप पर भरोसा करते हैं तो आप बिना किसी डर के कुछ चीज़ें चेंज भी कर सकते हैं। आप ज़्यादा इनोवेटिव काम कर सकते हैं और ऐसा करने के बाद भी आपके एम्प्लॉय, पार्टनर, सप्लायर और कस्टमर आपके साथ काम करने में कंफर्टेबल ही महसूस करते हैं, क्योंकि उन्हें आप पर भरोसा है। आप जो भी करेंगे सही ही करेंगे। लोगों का भरोसा जीतने के लिए आपके काम के प्रामाणिकता का होना बहुत ज़रूरी है और Charismatic leadership का यह पहला कंपोनेंट होता है। आपके काम की प्रामाणिकता के लिए आपको खुद को जानना बहुत ज़रूरी होता है। इसके लिए आप खुद को जानने के लिए कुछ पर्सनालिटी टेस्ट कर सकते हैं या फिर कुछ वीडियोज बना सकते हैं और उसके बाद लोगों से फीडबैक ले सकते हैं कि लोगों पर आपके वीडियो का क्या इम्प्रेशन हुआ है। जब आप लोगों के फीडबैक देखेंगे तो आपको खुद को इम्प्रूव करने में और जानने में हेल्प मिलेगी।
आपको इस बारे में भी सोचना चाहिए कि आपको कोर वैल्यूज और बिलीफ्स क्या है। उस हर बात के बारे में विस्तार से सोचिए जिसकी वजह से आज आप अपने करियर में आगे बढ़ पाए हैं। हर एक महत्वपूर्ण घटना से आपने क्या सीखा और किस तरह से आपने खुद को बदल कर अपनी सफलता के परिणाम भी बदल डाले। आपकी वैल्यू कुछ भी हो सकती है जिनकी वजह से आप मोटिवेट फील करते हैं। एक बार आप अपने सिद्धांतों को अच्छे से समझ जाते हैं तो फिर समय आता है उन सिद्धांतों को प्रैक्टिकली जीने का या उन पर अमल करने का। उदाहरण के लिए, अगर आपको सबसे इम्पोर्टेंट सिद्धांत है रिस्पेक्ट करना, तो दूसरों को इज्जत देना, तो आपको इस बात के लिए इंश्योर हो जाने की ज़रूरत है कि आपके ऑफिस में भी ऐसे ही मापदंड हो हो जहां सब आप आपस में एक दूसरे की इज्जत करते हो। इन बातों के लिए आपको शर्म महसूस करने की ज़रूरत नहीं है। खुद के साथ ईमानदार रहने के लिए यह बहुत ज़रूरी है कि आप अपने बिलीफ्स के साथ कमिटेड रहें। एम्प्लॉयज़ को उन लीडर्स के साथ काम करना अच्छा लगता है जो लीडर्स पर्सनल पावर दिखाते हैं। बिजनेस की दुनिया में पावर वर्ड ऐसा लगता है जैसा कोई बॉस सक्सेस के टॉप पर जाने के लिए कुछ भी कर जाएगा, लेकिन पर्सनल पावर का मतलब बहुत ही अलग होता है। एक ऐसी पर्सनालिटी या स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर जो कि लोगों में भरोसा को जगाता है और जिसे लोग फॉलो करना चाहते हैं। कैरिज्मा का दूसरा कंपोनेंट होता है अपने पर्सनल पावर को शो करना, क्योंकि आपके टीम को आपके बॉडी लैंग्वेज और अपीयरेंस से काफ़ी कुछ संकेत मिलते हैं। अगर आप अपने ऑफिस में चेहरे पर बुरे से एक्सप्रेशन लिए और बिखरे से कपड़े पहने हुए आते हैं तो यह अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए हमेशा अपने चेहरे पर स्माइल लेकर चले। यह आपके साथ काम करने वाली आपकी टीम को पॉजिटिविटी देगी और आपके प्रति उनका भरोसा बढ़ेगा। इसके साथ ही खुद के पर्सनालिटी पर भी काम करना न भूलें। एक बार आप अपने लुक्स और बॉडी लैंग्वेज को स्ट्रॉन्ग बना लेते हैं, उसके बाद आपको एक प्रभावशाली लीडर के माइंडसेट को समझना होता है कि एक कैरिज्मेटिक लीडर किस तरह से सोचता है और काम करता है। प्रॉब्लम प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में एक्टिवेट रहना, अपने एक्शंस और थिंकिंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना, मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता की जगह मैं कोई रास्ता निकाल लूँगा, यह थिंकिंग लेकर चलना एक प्रभावशाली लीडर की विशेषताएं होती है। हमेशा आशावादी रहना या उम्मीदों से भरा रहना भी एक पर्सनल पावर का बड़ा हिस्सा होता है। लेकिन कभी-कभी हमारा खुद का दिमाग ही हमारे खिलाफ काम करता है और परेशानी के हल पर फोकस करने की जगह रुकावट पर ही फोकस करता रहता है, जो कि बेचैनी और चिंता का कारण बनता है। इसलिए परेशानी को रिफ्रेम करना बहुत ज़रूरी होता है।
रिफ्रेम करना किसी डिफ़िकल्ट सिचुएशन में पॉजिटिव रहने का एक बहुत ही पावरफुल तरीका होता है। इसका यह मतलब है कि किसी भी प्रॉब्लम को इस तरह से सोचा जाए कि वह एक चैलेंज है जिसे आपको जीतना है। किसी अनहैप्पी क्लाइंट के साथ आपको मीटिंग करना है और उसके साथ मीटिंग करने में आप बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं हैं, लेकिन यह मीटिंग बहुत ही ईजी हो सकती है अगर आप इसे रिफ्रेम करके देखें। अगर आप इस मीटिंग को एक एक और मौका समझें, क्लाइंट की ज़रूरत हो अच्छे से समझने के लिए, तो आपका काम और यह मीटिंग दोनों ही बहुत आसानी हो सकती है। और फिर इस मीटिंग के बाद आने वाले समय में आप अपने परफॉर्मेंस को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। पर्सनल पावर का मतलब यही होता है कि आपके अंदर हमेशा जोश और एनर्जी बनी रहती है। वह लीडर जो एनर्जेटिक और पॉजिटिव होते हैं, अपनी टीम को अपनी इस स्पिरिट से और भी ज़्यादा स्ट्रांग बना देते हैं। अगर आप किसी काम को हाई एनर्जी के साथ करते हैं तो यह भी ज़रूरी है कि आपकी टीम भी उसी एनर्जी के साथ इस काम को करे। अपने एम्प्लॉयर के एनर्जी लेवल को पता करने के लिए आपने आप उनके साथ इस बारे में चर्चा करते रहे, करते रहा करें। जैसे कि आप रोज़ उनसे पूछ सकते हैं कि आज वह कितना एनर्जेटिक महसूस कर रहे हैं। आप उनसे उनके एनर्जी लेवल को नंबरिंग करने के लिए कह सकते हैं, जैसे कि ज़ीरो से दस के बीच में। इसी प्रकार से आप उनसे इस बारे में सवाल भी कर सकते हैं कि अगर वे ऐसा फील कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, या ऐसा और क्या किया जा सकता है जिससे वो और ज़्यादा एनर्जेटिक महसूस कर सके। एक बार यह काम करने के बाद आप यह समझ पाएंगे कि आपकी टीम को और किस तरह की हेल्प चाहिए एनर्जी लेवल को बढ़ाने के लिए, और उसी तरह से आप उन्हें मोटिवेट करके अपनी टीम के एनर्जी लेवल को बढ़ा सकते हैं। अध्याय नंबर तीन, आपके टीम के साथ आपका इमोशनल कनेक्शन एक अस्थायी छाप छोड़ता है। एक एजेंसी की मैनेजर साक्षी इंट्रोवर्ट नेचर की है। वह बहुत जल्दी किसी के साथ घुलती मिलती नहीं है, लेकिन वह हर सुबह जल्दी ऑफिस आकर अपने स्टाफ से बहुत देर तक बातचीत करती है। यह बातचीत काम के सिलसिले में नहीं बल्कि कुछ अलग मुद्दों पर होती है। साक्षी ने यह सीखा है कि किस तरह से टीम के अंदर गर्मजोशी को बरकरार रखना है, जो कि करिश्मा का तीसरा कंपोनेंट है। अगली बार जब आप ऑफिस में जाए तो अपने किसी भी एक एम्प्लॉय को बुलाकर उनसे काम के अलावा भी दूसरे बातें कीजिए। आप बहुत जल्दी यह महसूस करेंगे कि हर इंसान का अपना एक अलग इमोशनल सिग्नेचर होता है।
यह वह इम्प्रेशन है जो आपने अपनी टीम से बातचीत करके करते समय बातचीत करते समय उन पर छोड़ा था। यह पॉजिटिव हो सकता है, आपको खुश कर सकता है और मजबूत भी बना सकता है, या फिर यह नेगेटिव हो सकता है, आपके आत्मविश्वास को गिरा सकता है या फिर आपको फ्रस्ट्रेटिंग फील करवा सकता है। एक बार आप दूसरे के इमोशनल सिग्नेचर को समझने लग जाएंगे, उसके बाद आप यह खुद से पूछें कि आपका इमोशनल सिग्नेचर क्या है। अगर यह डिसरिस्पेक्टफुल, थोड़ा अलग और क्रिटिकल है तो यह आपके एम्प्लॉयज़ के लिए कम आत्मविश्वास जगाने वाला होगा, क्योंकि जब आपके एम्प्लॉयज़ आपके साथ जुड़ाव ही महसूस नहीं करेंगे तो वह काम के प्रति आत्मविश्वास और जोश को कैसे जगा पाएंगे। लेकिन अगर आपका इमोशनल सिग्नेचर पॉजिटिव है तो यह आपकी टीम के लिए बहुत अच्छा साबित होगा और आपकी टीम पूरी एनर्जी के साथ काम करेगी। तो साक्षी के उदाहरणों को फॉलो कीजिए और अपने स्टाफ के साथ बातचीत कीजिए, अपने एम्प्लॉयज़ में और उनकी ज़िंदगी में इंटरेस्ट लीजिए और यह जानने की कोशिश कीजिए कि उन लोगों के लिए क्या इम्पोर्टेंट है। उनसे पर्सनल सवाल कीजिए और देखिए कि वह आपको इन सवालों के बदले में क्या जवाब देते हैं। ऐसा करने से आपकी टीम की आपकी टीम आपके साथ इमोशनली कनेक्टेड महसूस करेगी और आपके साथ काम करने में भी उन्हें कंफर्टेबल महसूस होगा। यहाँ कुछ नए तरीके हैं जो आपकी इमोशनल सिग्नेचर को जल्दी इम्प्रूव करेंगे। हमेशा अपने आसपास वाले लोगों को उनके नाम से बुलाएं। इससे उनको ऐसा फील होगा कि आप उन्हें उनके नाम से जानते हैं और पहचानते हैं। हमेशा अपने एम्प्लॉय से मदद के लिए पूछते रहें। ऐसा करने से आपके एम्प्लॉयज आपसे जुड़ा हुआ महसूस करेंगे। उनसे यह पूछते रहे कि किस तरह का कॉन्फ्रेंस फॉर्मेट रखा जाना चाहिए या रेस्ट रूम किस तरह का होना चाहिए। अगर आप अपने स्टाफ और टीम मेंबर्स को सीरियसली नहीं लेते हैं तो कोई भी ट्रिक काम नहीं आएगा। आपको अपनी लिसनिंग स्किल्स को बढ़ाना होगा और अपने एम्प्लॉयज़ को यह अपील कराना होगा कि आप उनकी परेशानियों को लेकर चिंतित हैं और उनके साथ हैं। जब आप किसी बात से जब आप किसी से बात कर रहे हो तो अपने अपनी सुनने की क्षमता को हमेशा ऊपर रखें। सिर्फ खुद ही ना बोलते रहे, सामने वालों को भी सुनने, उसे भी बोलने का मौका दें। इसका यह मतलब हुआ कि जब आप किसी से बात कर रहे हैं तो कुछ भी रिएक्ट करने से पहले उनके बात को ध्यान से सुने और समझें। अपने टीम मेंबर का हमदर्द बनना सीखें। सामने वाला पर्सन पर्सन की इमोशनल पर्सपेक्टिव को समझने की कोशिश करें और उनसे बात करते समय यह भी पूछें कि आज आपको कुछ अपसेट देख रहा हूँ, क्या हो कुछ बात है, क्या कुछ हुआ है। ऐसा करने से आपके टीम मेंबर्स के मन में आपके लिए यह भावना आएगी कि आप उनकी परेशानियों को लेकर चिंतित हैं।
आपके इमोशनल सिग्नेचर पर ध्यान देने से आप अपने स्टाफ को इंस्पायर करेंगे, उनमें पॉजिटिविटी आएगी और वे लॉयल रहेंगे। अध्याय नंबर चार, जब कोई लीडर किसी वजह से प्रेरित होता है तब वो अपनी प्रेरणा का संचार अपने आसपास रहने वाले लोगों में भी करता है। ज़्यादातर समय यही होता है कि हम सुबह जल्दी उठ उठकर ऑफिस पहुंचने के लिए बहुत स्ट्रगल करते हैं। सुबह जल्दी उठकर ऑफिस पहुंचना हमें से बहुत से लोगों के लिए बहुत मुश्किल होता है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो यह भी मान लेना चाहिए कि आपका स्टाफ भी ऐसा ही करता होगा। एम्प्लॉय और मैनेजर के पास उनकी सैलरी लेने के अलावा भी ऐसा एक कारण होना चाहिए जिसकी वजह से वह सुबह जल्दी उठकर अपने काम पर जाए और काम को अच्छी तरह से अंजाम दे। कहने का मतलब यह है कि हम सभी को एक ऐसे अभियान या ड्राइव की ज़रूरत है जो हमें जल्दी उठने और काम करने पर मजबूत कर दे, और यही ड्राइव Charismatic Leadership का चौथा कंपोनेंट होता है। बहुत से मैनेजर बहुत लॉजिकल होते हैं और हमेशा सिर्फ वर्क वर्क पर ही फोकस करते हैं, लेकिन जब motivation की बारी आती है तब यह एक बड़ा प्रॉब्लम बन जाती है, क्योंकि वह कभी अपने स्टाफ के साथ बातचीत करने के लिए इंगेज्ड हुए ही हुए ही नहीं, तो वह अपनी टीम को मोटिवेट कैसे करेंगे। इसलिए एक टीम का होना या एक कंपनी होने के लिए आपके पास हमेशा एक क्लियर पर्पस होना चाहिए जो कि आपको सब कुछ करने के लिए मोटिवेट करता हो। इसे हम कुछ ऑर्गेनाइजेशन के बहुत ही छोटे और अच्छे एग्जाम्पल्स के साथ देख सकते हैं, जैसे कि Apple, think different, Coca Cola, open happiness. Drive सिर्फ इस बारे में नहीं है कि आप क्या कर रहे हैं, जबकि यह इस बारे में भी है कि आप इसे किस तरह से कर रहे हैं। इसका मतलब यह है कि आपकी टीम किस तरह से काम कर रही है। लगातार आपको इस बात पर फोकस करना होगा और उस तरीके को इम्प्रूव करना होगा। अपने टीम मेंबर्स के काम की तारीफ़ करना अपने स्टाफ को मोटिवेट करने और इंस्पायर करने का एक पावरफुल तरीका हो सकता है। अक्सर लीडर बहुत ही कम ऐसे करते हैं जब वे अपने स्टाफ के लिए पॉजिटिव शब्द बोलते हैं। जब सब कुछ अच्छा चलता रहता है तब वह खुद ही सारा क्रेडिट ले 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 लेते हैं। रुचि के साथ कुछ ऐसा ही हुआ। उनका कंसल्टिंग सर्विसेज का बिजनेस अचानक से कुछ परेशानियों में घिर गया और उन, उन्हें अपने कस्टमर्स को बढ़ाने की ज़रूरत महसूस होने लगी। चीज़ें और ज़्यादा ख़राब होने लगी, लेकिन रुचि हर रोज़ अपने टीम मेंबर्स को डेस्क पर जाकर उनसे पूछती थी कि कस्टमर की संख्या को बढ़ाने के लिए वे क्या कर रहे हैं।
हर बार रुचि को अपने स्टाफ से कुछ नए आइडिया सुनने को मिलते थे। वे इस आइडिया को इम्प्लीमेंट करती थी और पूरे स्टाफ के साथ एक होकर काम करती थी। जो भी अच्छे आइडिया थे उन्हें वर्क करना शुरू कर दिया और टीम के रेगुलर इस पर काम करने लगे। अठारह महीनों के अंदर ही रुचि के टीम बेस्ट परफॉर्मेंस देने वाली टीम बन गई और रुचि का स्टाफ सबसे ज़्यादा मोटिवेटेड स्टाफ में से एक बन गया। टीम मेंबर्स को प्रोत्साहित करना उनकी स्ट्रेटजी को एक्शन में बदल देता है। पब्लिक स्पीकिंग दुनिया के सबसे कॉमन डर में से एक है। कुछ लोग तो पब्लिक स्पीकिंग से इतना डरते हैं कि जितना कि वो अपनी मौत से भी नहीं डरते हैं। लेकिन पब्लिक स्पीकिंग बहुत से लोगों के करियर का एक एसेंशियल और अवॉइड ना ना किए जाने वाला हिस्सा है। लेकिन अच्छी खबर यह है कि धीरज के साथ आप अपनी स्किल को इंक्रीज कर सकते हैं। प्रोत्साहन Charismatic Leadership का पांचवा और आखिरी कंपोनेंट है। यहाँ पर यह है कि मैसेज दिया गया है कि प्रोत्साहन आपके एम्प्लॉय को अपनी स्ट्रेटजी को एक्शन में बदलने के लिए उत्साहित करता है। अगर आप एक अच्छे पब्लिक स्पीकर बनना चाहते हैं तो ऐसे बहुत सारे टिप्स और टिप्स और ट्रिक्स है जिनको अपनाकर आप ऐसा कर सकते हैं। जैसा कि अपने ब्रीदिंग को कंट्रोल करना, अपने की पॉइंट्स को नोट करना, बोलने की शुरुआत को अच्छे से क्रॉफ्ट करना और इन सब में से सबसे ऊपर आता है अपना कैरिज्मेटिक होना। इसका यह मतलब है कि आपकी ऑडियंस पर एक इमोशनल इम्पैक्ट होना चाहिए और इसे करने के लिए एक पावरफुल स्टोरी बनाना और उसे अपनी ऑडियंस को सुनाना सबसे अच्छा तरीका है। अपनी ऑडियंस को आपसे और आपकी स्पीच से इमोशनली कनेक्टेड होने की ज़रूरत होती है और एक ऐसी स्टोरी जो लोगों के दिलों को छू जाए, उनके साथ कनेक्शन बना लेती है। तो आप एक इफ़ेक्टफुल स्टोरी को कैसे बयान करेंगे, इन्हें अपने आदर्शों के साथ कनेक्ट करने के करके शुरू कीजिए। आपका कोई एक आदर्श हो, उसे आप खुले दिल से ऑडियंस के सामने रखिए। इसे बताने के लिए कोई एक एम्प्लॉय का एग्जाम्पल लीजिए जिसने आपके क्लाइंट को जीतने के लिए किस तरह का, इस तरह का कोई स्टेप लिया हो, या फिर अपने करियर को ऐसा कोई ऐसा टर्न बताइए जो कि आपके लिए मील का पत्थर साबित हुआ हो। अगर हम प्रोत्साहन की बात करें तो यह आपकी टीम और क्लाइंट के बीच कन्वर्जेशन में बहुत ही एसेंशियल हिस्सा होता है। यूनाइटेड स्टेट्स के लगभग सत्तर परसेंट मैनेजर ने यह बताया कि उन्हें अपने एम्प्लॉयज़ के साथ बातचीत करने में बहुत ही अनकंफर्टेबल फील होता है। इसी तरह ब्रिटेन के आधे से ज़्यादा मैनेजर अपने एम्प्लॉयज़ के साथ नेगेटिव कन्वर्जेशन को अवॉइड करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं।
अगर आप अपने स्टाफ के साथ कन्वर्जेशन कर, करते हैं, चाहे वह मुश्किल हो या आसान, यह आपको आपके आइडिया को अचीव करने में हेल्प करती है। क्या आप अपनी टीम को कुछ बदलाव, डेवलपमेंट या प्रोसेसर के बारे में बताने की कोशिश कर रहे हैं? यह कन्वर्जेशन किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूँढने के लिए है या फिर किसी अप्रोच में इम्प्रूवमेंट लाने के लिए है। इन बातों को ध्यान में रखते हुए आप अपने स्टाफ के साथ अपनी कन्वर्जेशन को बहुत ही क्लियर और पॉइंट टू पॉइंट रख सकते हैं। उन लोगों से सवाल कीजिए, उन्हें गाइड करने के लिए उनसे प्रॉब्लम के सॉल्यूशन जानने की कोशिश कीजिए। जब आप इस तरह की इंगेजिंग कन्वर्जेशन उनके साथ करेंगे तो वह अपने काम को लेकर ज़्यादा एक्टिव रहेंगे और प्लान को लेकर एक्शन लेने के बारे में भी सोचेंगे। जब आप अपने इसी इस प्रोत्साहन के पावर का उपयोग करेंगे और साथ ही अपने करिश्मा को भी इसमें कंबाइन करेंगे, तब आप असल में एक इंस्पायरिंग लीडर की तरह काम कर पाएंगे। आप ना सिर्फ अपनी टीम मेंबर्स को मोटिवेट करेंगे, साथ ही अपने एम्प्लॉय को अच्छा काम करने के लिए इनकरेज भी कर पाएंगे। लेकिन इसके साथ ही आप अपने बिजनेस के लिए बहुत सारे बेनिफिट क्रिएट कर पाएंगे, जो कि आपके प्रॉफिट को इंक्रीज करेगा, आपके बिजनेस में नए इनोवेशन लाएगा और प्रोडक्टिविटी को भी बढ़ाएगा। कुल मिलाकर बहुत से लोग ऐसा सोचते हैं कि करिश्मा कुछ लोगों को उनके जन्म के साथ ही मिलता है या फिर कुछ स्पेशल लोग ही इसे हासिल कर पाते हैं, लेकिन यह सच नहीं है। आप अपने करिश्मा को इम्प्रूव कर सकते हैं। इसे आप अपनी authenticity, personal power, warm drive और प्रोत्साहन के द्वारा इम्प्रूव कर सकते हैं। आप लोगों को इंस्पायर और मोटिवेट करने के लिए एक नए होस्ट बन सकते हैं। क्या करें? अपने एम्प्लॉयज़ को स्ट्रेटेजिक गोल्स दीजिए। ऑथर की रिसर्च में उन्होंने पाया कि कर्मचारियों को महत्वपूर्ण और मूल्यवान महसूस करवाना, ऑफिस का एनवायरनमेंट और ऑर्गेनाइजेशन का विजन के लिए विजन उनके लिए सैलरी देने से ज़्यादा महत्व रखता है। एक और बात जो आपके एम्प्लॉयज़ के लिए ज़रूरी होता है वह है स्ट्रेटेजिक गोल और टारगेट, जो कि हासिल करना मुश्किल हो लेकिन हासिल किए जा सके। जब आपके एम्प्लॉय आपके स्ट्रेटेजिक गोल्स को अचीव कर ले तो उनकी इस सक्सेस और हार्ड वर्क को सेलिब्रेट कीजिए, उनके काम की तारीफ़ कीजिए और उनका प्रोत्साहन कीजिए। ऐसा करना आपके कर्मचारियों के दिमाग में एक केमिकल का संचार करेगा, जैसा डोपामाइन, सेरोटोनिन और ऑक्सीटोसिन, जो कि उनके motivation और ट्रस्ट को बूस्ट करेगा और ज़्यादा मेहनत के साथ काम करने के लिए उन्हें प्रोत्साहित करेगा।